सुमारको नगर निगम के रानी लच्मी बाई पार्क में अनिशित कालिन धरने पर बैटे उतर परदेश लेखपाल संग ने जिला अदेश नील कंड धर दूबे के नेतरुत में चौते चरड के धरने के आठवे दिन भी जारी रहा अनिशित कालिन धरने में साथ तहसीलों से भारी संख्या में लेखपाल मौजूद रहे आठ सुद्री मांग को लेका धरने पर बैटे लेखपाल संग ने जोरदार परदेशन करते हुए नारे लगाए लेखपाल संग का कहना है कि जब तक हमारी सारी मांगे पूरी नहीं हो जाती है तब तक हमारा ये धरना चलता रहेगा इस समद में गुरफपू नियू समधाता से बात करते हुए धरने में शामिल लेखपाल तहसील चौरी चौरा से चंचल राइया भावना त्यागी और जिला मंतरी उतरपरदेश लेखपाल संग जगदीश परसाद ने कहा कि जैसे कि प्रदेश इस तर पर बात चल रही है मुख्यमंत्री साहब के यहां पर तो जो भी मुख्यमंत्री साहब का नेड़ा होगा उसे हम अच्छा पालन करेंगे जो भी उनका डिसीजन होगा बाकी हमारा धरना यहां पर जबतर नेड़ा नहीं आ जाता तब तक जी साथ हो तैसिल से यहां पर इखटा होते हैं जित्ती गोरफपुर में तैसिल हैं बागी सभी लोग आ रहे हैं कोई भी एक्षण नहीं रहता रोज सभी दस वजे आ जाते हैं और चार वजे तक यह थागतिस्तान पर बने रहते हैं सर्फ हमारी आठ सूतिय मांगी है जैसे कि मैं योगी जी का भी भाशन सुन रही थी तो उन्होंने बोला था कि यदि किसी की साथ सोशन हो रहा है तो उनको लोगतांत्रिक धंग से आगे आकर अपनी बात कहनी चाहिए तो सर हम देने भी तो लोगतांत्रिक धंग से आगे चाहिए जैसे कि हम ऊपरोक्स थाउस शाटता 90 श्री 아니 काम करते हैं थाप्स सण हessen कि बात करते हैं तो सब्स्क्राइ जैसे कि आप साथ इंडिजि कि वात करते हैं तो सर हमारा कहना है कि यृ। बॉल्ट यंदि सथा अपना चाहिए कर सक तो सर हमेरे भी यह है कि हमें लप जापों मोहिय कराई जा है जाया जाती है बहुत जल्डी इवन नौट विदिं 7 देस्ट से भी जल्डी हम कर सके और सर देखा जाता है कि सर जैसे कि सफाई करमचारी है सफाई करमचारी की उननिसटों पे ग्रेड है और हमाई 2,000 पे का लेवल है और इंकम का लेवल है से मुझ आता है तो हमें से लोग तानते ठंक से हमसे अपने यह बत कहना चाहते है और जैसे कि लेक पाल का जोई पदनाम है भी बॉंड की वेंट चेंज लेक पाल टू पराजस्मिरिक्षर हम चाहते है कि उसको आप कर दे तो मतलब यह चेंज अपना संग को खिशन अपने लेक पाल को कि हमारा भी जो लेक पाल संग है और प्रहिस है और अची हो सके जो बहुत सालों से हम करते है और अच्छी से काम कर से कि आपको बढ बेंदा ना करना पड़िंग कि हमने काम तरेशे क्यों किया वाउज स्था i.t तो मुझे हमारी सासन में बारता है तो मुख्यमंतरी ने निर्देश दिया है सचिवों से आज हमारी बारता चल लए उसमें कुछ न कुछ नेड़े हमारे पक्ष में आएगा और मुझे पुड़ भी स्वास है कि हमारे मांगे यथावत पूरी होगी जल्द से जल्द पूरी होगी अगर मुख मंत्री महोद हमारी बातों को नहीं मानेंगे तो मुझे मजबूरन धरने पर वैठना पड़ेगा अगली रणी जो भी मेरा परदेश नेतुरी तो अगली रणी तै करेगा उसका अन सक्छर से पालन करेंगे हमारा जन्पत पालन करेगा पालन करने के लिए पूरा नीड़ पर जाएंगे उसका लेपाज संग सक्छर से पालन करेगा उसको फेस करेगा जो भी उनका आदेश होगा